Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप बेचे हुए कॉल ऑप्शन को किस तरह से मैनेज कर सकते हो। मैं आपके साथ पांच एडजस्टमेंट शेयर करूंगा एक सोल्ड कॉल के, कि आप नेकेड कॉल ऑप्शन को अगर सेल करके काम करते हो और मार्केट आपको चैलेंज करता है, मार्केट ऊपर जाता है, तो आप किन तरीकों से इसको मैनेज कर सकते हो, क्या वो एडजस्टमेंट है जो आप यहाँ पे कर सकते हो। और इसी तरह के पांच एडजस्टमेंट मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और वहां पर वन बाय वन करके और ये पांचों ADJUSTMENTS आपको बताता हूं। लेकिन वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आपके साथ कुछ शेयर करना चाहता हूं। देखिए, हम option trading करते हैं और option trading जब हम करते हैं तो मैंने आपको हमेशा बोला है कि option trading की पहली ज़रूरत यह है कि आपको ADJUSTMENTS आने चाहिए। अगर आपको पोजीशंस को मैनेज करना नहीं आता है, आपको एडजस्टमेंट करने नहीं आते हैं, तो फिर आपको option trading नहीं करनी चाहिए, क्योंकि option trading की पहली ज़रूरत है ADJUSTMENTS. तो एडजस्टमेंट आपको आने ही चाहिए। अब देखिए, option trading है ये इतनी आसान नहीं है। मैंने आपको बताया कि ये ADJUSTMENTS हैं, ये आप सीख लीजिए और आपने मान लीजिए वो सीख भी लिए और फिर भी आप मार्केट में जाके उनको अप्लाई करोगे तो हो सकता है आपको लॉस हो। क्यों? क्योंकि ये कोई स्ट्रेट लाइन नहीं है कि आपने एडजस्टमेंट सीख लिए, आपको किसी ने बता दिए और मार्केट में जाके आपने वो किया और आपको प्रॉफिट होना शुरू हो गया। नहीं, यहाँ पे आपको एक चीज़ और सीखनी पड़ेगी। जब आप ADJUSTMENTS को सीखते हो तो साथ में आपको ये भी सीखना पड़ेगा कि ये एडजस्टमेंट मुझे कब काम में लेना है, कब मुझे यूज़ करना है। तो सही टाइम पे सही एडजस्टमेंट अगर आप करते हो तो ही वो आपकी पोजीशन को अच्छे से मैनेज करेगा, अदरवाइज वो एडजस्टमेंट भी आपको लॉस से नहीं बचा पाएगा। तो आपको ये पता होना चाहिए कि किस टाइम पे मुझे कौन सा एडजस्टमेंट करना है। हर एक एडजस्टमेंट का अपना नेचर होता है, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको वो करना चाहिए। आपको देखना है कि आपका मार्केट का व्यू क्या है, यहाँ पे कौन सा एडजस्टमेंट मुझे करना चाहिए। और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ पांच एडजस्टमेंट जो शेयर कर रहा हूं उसके पीछे का रीजन यही है ताकि एक साथ ये एडजस्टमेंट मैं आपको बताऊं और वहां पे आप डिफ्रेंशिएट कर सको कि कौन सा एडजस्टमेंट मुझे कहां पे यूज करना है। तो एक साथ पांच एडजस्टमेंट दिखाने का मेरा मकसद यही है कि आपको दिखा पाऊं कि हर एक एडजस्टमेंट हर एक मार्केट कंडीशन में काम नहीं करता है। आपको एडजस्टमेंट तो सीखने ही है, लेकिन साथ में आपको ये भी सीखना है कि किस टाइम पे मुझे कौन सा एडजस्टमेंट करना है, मेरे मार्केट के व्यू के अकॉर्डिंग कौन सा एडजस्टमेंट यहाँ पे काम करेगा और कौन सा नहीं करेगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। हालांकि काफ़ी ज़्यादा वास्ट टॉपिक है, मैं आपको पांच एडजस्टमेंट जो बता रहा हूँ इन पे हर एक एडजस्टमेंट पे अलग से एक वीडियो बन सकता है, तो वो मैं कभी बाद में करूंगा। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको ये पांच एडजस्टमेंट बताता हूं और शायद यहां से आप ये भी समझ पाओ कि कैसे और कब आपको ये ट्राई करने हैं, कब आपको मार्केट के व्यू के अकॉर्डिंग और इनको डिप्लॉय करना है। तो चलिए अब स्क्रीन पर चलते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, ये मैं आपको स्क्रीन पर ले आया हूं और मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है 18300 पे। 18300 है, ये एट द मनी का लेवल है। तो लेट से आपने 18300 का ही कोई कॉल ऑप्शन सेल कर रखा था और अब मार्केट ऊपर आ चुका है, 18300 पे ही आ गया है। That means आपने जो कॉल ऑप्शन सेल किया था अब वो एट द मनी हो चुका है। और मैंने आपको क्या बोल रखा है कि कभी भी अपने ऑप्शन को आप इन द मनी मत होने दीजिए। जैसे ये एट द मनी पे आता है आप एडजस्टमेंट कर दीजिए और मार्केट से और स्पेस ले लीजिए।
तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ 18300 का एक कॉल ऑप्शन सेल करके। तो देखिए मई की सीरीज़ है, मई तो जा चुका है क्योंकि कल एक्सपायरी है। तो जून की सीरीज़ की ऑप्शन चेन मैंने ओपन कर ली है और लेट से यहाँ पे 18300 का एक कॉल ऑप्शन मैं सेल कर देता हूँ। तो ये मैंने सेल कर दिया है तीन सौ बारह रुपये में, थ्री हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज़ का मैंने क्रेडिट रिसीव किया है और ये मैंने क्या किया है, एटीन थ्री हंड्रेड का कॉल ऑप्शन सेल कर दिया है। और मार्केट कहाँ पे है, एटीन थ्री हंड्रेड पे ही। तो मान लीजिए आपने ये कॉल ऑप्शन लेट से आपने सेल कर रखा था और मार्केट ऊपर आके और एटीन थ्री हंड्रेड पे ही पहुंच गया है। तो अब अगर मार्केट यहाँ से ऊपर जाता है तो आपका लॉस है वो अनडिफाइंड है, आपको कितना भी लॉस हो सकता है। क्यों? क्योंकि नेकेड ऑप्शन सेल अगर आप करते हो तो आपका लॉस है वो अनडिफाइंड होता है, वो अनलिमिटेड होता है। इसीलिए मैं आपको बोलता हूं कि आपको कभी भी नेकेड ऑप्शन सेलिंग नहीं करनी चाहिए। लेकिन स्टिल मान लीजिए आपने कर रखा है तो आप किस तरह के एडजस्टमेंट कर सकते हो वो आप समझिए। तो पहला एडजस्टमेंट आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, तो फर्स्ट एडजस्टमेंट है कि आप इस ऑप्शन को और रोल ओवर कर दीजिए अगली सीरीज में। क्यों? क्योंकि देखिए आपने 18300 का ही कॉल ऑप्शन सेल कर रखा था और मार्केट 18300 पे ही आ गया है। तो यहां से आगे अब अगर मार्केट जाता है तो आपका ऑप्शन है ये इन द मनी हो जाएगा और वो आपको नहीं होने देना है। तो आप क्या करोगे, आप अपने इस ऑप्शन को रोल ओवर कर दोगे अगली सीरीज में और इससे होगा क्या, आपने जो क्रेडिट रिसीव किया है इस पर भी आप सेक्रीफाइस नहीं करोगे और आप मार्केट से और ज़्यादा स्पेस ले लोगे। तो ये आप किस तरह से कर सकते हो, देखिए रोल ओवर के टाइम पे आपको ये ध्यान में रखना है कि आप क्रेडिट पे सेक्रीफाइस ना करो कि यहाँ पे तीन सौ बारह रुपये आपने रिसीव किए हैं तो जब आप रोल ओवर करो तो आप 312 या उससे ज़्यादा का ही क्रेडिट लीजिए, इससे कम अगर आप लेते हो तो वो आपका लॉस होगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, मैं अगली सीरीज को ओपन कर लेता हूँ। देखिए जून की सीरीज मैंने आपको दिखाई है। अब आपको क्या करना है, मई की सीरीज मैंने इसलिए नहीं दिखाई क्योंकि कल एक्सपायरी है, पूरा मंथ जा चुका है। तो जून की सीरीज ली है और लेट से मार्केट ने यहाँ पे आपको चैलेंज किया है, तो आप क्या करोगे, जुलाई सीरीज में आप जाइए और वहां पे आप देखिए कि 312 या उससे ऊपर का प्रीमियम कहाँ पे ट्रेड हो रहा है। और यहाँ पे आप देखिए 18500 का जो कॉल ऑप्शन है ये ट्रेड कर रहा है थ्री हंड्रेड सेवनटीन रुपीज़ पे और मैंने कितने में सेल कर रखा है, 312 में। तो मतलब 18300 का कॉल ऑप्शन मैंने तीन सौ बारह रुपये में सेल किया था और 18500 का जो कॉल ऑप्शन है ये थ्री हंड्रेड सेवनटीन रुपीज़ में ट्रेड हो रहा है। मतलब नेट मुझे पाँच रुपये का यहाँ पे क्रेडिट मिल रहा है, फाइव रुपीज़ का क्रेडिट मैं यहाँ पे रिसीव कर रहा हूँ और मार्केट से मैं 200 पॉइंट की और जगह ले रहा हूँ कि मार्केट अगर ऊपर जाता। अभी मैंने 18300 का कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है और सेम प्रीमियम मुझे अगली सीरीज में 18500 के स्ट्राइक पे मिल रहा है। मतलब मैंने मार्केट से 200 पॉइंट का और कुशन ले लिया है, 200 पॉइंट की और स्पेस ले लिया है। अब अगर मार्केट 200 पॉइंट और ऊपर जाता है तो मेरे पास एक स्पेस है, मार्केट वहां तक आ सकता है। अगर मार्केट 200 पॉइंट ऊपर आता है तब मेरी पोजीशन अब एट द मनी होगी। और इस केस में क्या हो रहा है, 18300 मेरी पोजीशन है वो ऑलरेडी एट द मनी हो चुकी है। तो इस वजह से मैं क्या करूंगा, मैं इसको अगली सीरीज में रोल ओवर कर दूंगा और मार्केट से और स्पेस ले लूंगा।
बिना मेरे क्रेडिट पे सेक्रीफाइस किए। तो पहला ADJUSTMENT तो ये है कि आप अगली सीरीज में इसको रोल ओवर कर दीजिए अपने ऑप्शन को। तो पहला ADJUSTMENT तो ये हो गया। अब बात करते हैं दूसरे ADJUSTMENT की। दूसरा ADJUSTMENT क्या है कि आपने जो कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है, अगर ये एट द मनी हो जाता है तो आप इसको स्प्लिट कर दीजिए दो पार्ट में। मतलब उस टाइम पे आपके ऑप्शन का जो प्रीमियम चल रहा है यहाँ पे कितना है, थ्री हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज, इसको आप टू से डिवाइड कीजिए और उसका एक कॉल ऑप्शन सेल कर दीजिए और एक पुट ऑप्शन सेल कर दीजिए। आपने अपने ट्रेड को स्प्लिट कर दिया है दो पार्ट में। पहले आपने एक कॉल ऑप्शन सेल कर रखा था और अब आपने उसके अगेंस्ट एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया, एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया। यह आप किस तरह से कर सकते हो, यहाँ पे देखिए थ्री हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज़ का यहाँ पे प्रीमियम चल रहा है, तो आप क्या करोगे, इसको टू से डिवाइड करोगे। थ्री हंड्रेड ट्वेल्व को अगर टू से आप डिवाइड करते हो तो ये आता है वन फिफ्टी सिक्स। तो आपको क्या करना है, वन फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का एक कॉल ऑप्शन सेल करना है, वन फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का एक पुट ऑप्शन सेल करना है। तो चलिए ये मैं आपको करके दिखाता हूं। तो आपको क्या करना है, सेम सीरीज में आपको रहना है, अगली सीरीज में नहीं जाना है। रोल ओवर के टाइम पे आपको अगली सीरीज में जाना है। यहाँ पे सेम सीरीज में रहेंगे और अब आप देखिए नीचे की तरफ वन फिफ्टी सिक्स रुपीज़ आपको कहाँ पे मिल रहे हैं। तो लेट से मैं एटीन वन हंड्रेड का पुट ऑप्शन सेल करता हूँ वन फोर्टी फोर रुपीज़ में, और ऊपर की तरफ वन फिफ्टी सिक्स कहाँ पे मुझे मिल रहा है, एटीन सिक्स हंड्रेड है, इसका वन फिफ्टी टू रुपीज़ का प्रीमियम चल रहा है, तो इसका एक लोट मैं सेल कर दूंगा। तो मैंने क्या किया है, मैंने अपने ट्रेड को ब्रेक कर दिया है, दो हिस्सों में मैंने इसे बांट दिया है। और अब आप देखिए क्या किया मैंने, स्प्लिट द ट्रेड. मैंने क्या किया है, एटीन थ्री हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन मैंने सेल कर रखा था, उसमें से एग्जिट होके और उसका जो प्रीमियम था उसको टू से डिवाइड किया, और अब मैंने क्या किया, एक पुट ऑप्शन मैंने सेल कर दिया, एक कॉल ऑप्शन मैंने सेल कर दिया। और अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। पहले ऊपर की तरफ मेरा ब्रेक इवन कहाँ पे था, एटीन सिक्स हंड्रेड पे, और अब कहाँ पे है, एटीन नाइन हंड्रेड पे। मैंने मार्केट से तीन सौ पॉइंट का और क्वेश्चन ले लिया है, तीन सौ पॉइंट की और जगह मैंने मार्केट से ले ली है। अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मेरे पास तीन सौ पॉइंट की और एडिशनल स्पेस मिल गई है मुझे। तो ये दूसरा ADJUSTMENT है, it is one of my favourite adjustment कि आप अपने ट्रेड को स्प्लिट कर दीजिए दो पार्ट में। तो ये हो गया दूसरा ADJUSTMENT। अब बात करते हैं तीसरे ADJUSTMENT की। तो मैं वापस वही पोजीशन लगा लेता हूँ। एटीन थ्री हंड्रेड का मैंने कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है, तो ये मैंने वापस वही पोजीशन लगा ली है। अब यहाँ पे बात करते हैं तीसरे ADJUSTMENT की, और तीसरा ADJUSTMENT क्या है कि आप इसके अगेंस्ट एक प्रोटेक्टिव कॉल बाय कर लीजिए। प्रोटेक्टिव कॉल बाय करने का मतलब क्या हो गया कि आपने जो कॉल ऑप्शन सेल कर रखा था इसके अगेंस्ट आपने एक कॉल ऑप्शन बाय कर लिया है और इस नेकेड शॉर्ट कॉल को आपने कन्वर्ट कर दिया है एक बियर कॉल स्प्रेड में। ये आप किस तरह से कर सकते हो ये भी मैं आपको दिखा देता हूं। तो एटीन थ्री हंड्रेड का कॉल ऑप्शन आपने सेल कर रखा है, तो आप क्या करोगे, एटीन फोर हंड्रेड या एटीन फाइव हंड्रेड पे आप जाइए और यहाँ का एक कॉल ऑप्शन आप बाई कर लीजिए।
ये आपने COLL OPTION बाय कर लिया है, प्रोटेक्टिव कॉल आपने बाय की है और अब आप देखिए ये आपका पे ऑफ चार्ट बनता है। अब क्या होगा, अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आपका लॉस है वो अब कैप हो गया है। अब मार्केट कितना ही ऊपर जाए एक सर्टेन अमाउंट से ज़्यादा लॉस आपको नहीं हो सकता। लेकिन ये मेरा कोई बहुत फेवरेट एडजस्टमेंट नहीं है और उसके पीछे का रीज़न ये है कि यहाँ पे प्रीमियम मुझे ज़्यादा पे करना पड़ रहा है। यहाँ पे आप देखिए वन नाइन्टी सेवन रुपीज़ मैंने मार्केट को पे किए हैं और आप देखिए जो COLL OPTION मैंने सेल कर रखा है इसका प्रीमियम थ्री हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज़ है, लेकिन एक्चुअल मार्केट में जब मैंने सेल किया होगा तब इसका प्रीमियम है वो कम रहा होगा, क्योंकि मार्केट अभी एटीन थ्री हंड्रेड पे ट्रेड कर रहा है, तब इसका प्रीमियम तीन सौ बारह रुपये है, तब इसका प्रीमियम है थ्री हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज़ है। तो जब मैंने सेल किया था तब ये कम रहा होगा, तो जो मैंने क्रेडिट रिसीव किया है वो इससे कम होगा और उसके अगेंस्ट लेट से ये टू फिफ्टी रुपीज़ ही मैंने क्रेडिट रिसीव किया था जब मैंने इस COLL OPTION को सेल किया था, और अब मार्केट ऊपर आ गया है और थ्री हंड्रेड ट्वेल्व इसका प्रीमियम हो गया है। तो मैंने सेल कितने में किया था, टू फिफ्टी रुपीज़ में। और यहाँ पे जब मैं प्रोटेक्टिव COLL OPTION बाय कर रहा हूँ तो मैं मार्केट को दो सौ रुपये पे कर रहा हूँ। तो टू फिफ्टी में मैंने सेल किया था और टू हंड्रेड रुपीज़ मैंने स्पेंड कर दिए, तो मेरा प्रॉफिट है वो बहुत कम होगा। और अगर मार्केट में कोई बड़ा मूव आता है तो इवन ये एक लॉस मेकिंग स्ट्रेटजी भी हो सकती है कि आपका प्रॉफिट है वो ना के बराबर हो रहा है। तो इस वजह से ये जो एडजस्टमेंट है ये मेरा कोई बहुत फेवरेट नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आपका व्यू इस तरह का है कि मार्केट में कोई बहुत बड़ा मूव आ सकता है उस टाइम पे आपको कर लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपके लॉसेज को पूरी तरह से मिटिगेट कर देता है। तो अगर आपका व्यू है कि मार्केट में बड़ा मूव आ सकता है उस टाइम पे आपको एडजस्टमेंट करना चाहिए। तो ये हो गया हमारा तीसरा एडजस्टमेंट। अब बात करते हैं चौथे एडजस्टमेंट की। और चौथा एडजस्टमेंट है कि आप एक बुल कॉल स्प्रेड या बुल पुट स्प्रेड यहाँ पे ऐड कर दीजिए। ये आप किस तरह से कर सकते हो, ये मैं हटा देता हूं। बुल कॉल स्प्रेड आप यहाँ पे ऐड कर दोगे तो उससे क्या इफेक्ट आएगा, लेट से यहाँ पे एक बुल कॉल स्प्रेड मैं ऐड कर देता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा आउट द मनी में जाके और लेट से एटीन सिक्स हंड्रेड का एक COLL OPTION मैं बाय करता हूँ और, अ, एटीन एट हंड्रेड का एक COLL OPTION मैं सेल कर देता हूं। तो ये मैंने क्या किया है, एक बुल कॉल स्प्रेड को यहाँ पे ऐड कर दिया है। बुल कॉल स्प्रेड ऐड करने के बाद ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। यहाँ पे अब क्या करूंगा मैं, एक बुल पुट स्प्रेड और ऐड कर दूंगा। बुल पुट स्प्रेड मतलब कि मैं नीचे की तरफ जाऊंगा और, अ, लेट से मैं एटीन थाउजेंड का एक पुट ऑप्शन सेल करता हूं और सेवनटीन एट हंड्रेड का एक पुट ऑप्शन मैं बाय कर लेता हूं। तो अब आप देखिए मैंने क्या किया है, मैंने एक बुल कॉल स्प्रेड और एक बुल पुट स्प्रेड दोनों यहाँ पे ऐड कर दिए हैं और इससे क्या इफेक्ट आया है, अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो देखिए यहाँ पे मेरा लॉस कितना है, सिर्फ एट हंड्रेड रुपीज़ का है। और कहाँ तक है एट हंड्रेड रुपीज़ का लॉस, ऑलमोस्ट एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड, eighteen thousand eight hundred nineteen ये यहाँ पे दिखा रहा है, वहां तक आपका लॉस है वो सिर्फ आठ सौ रुपये का है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि मार्केट अगर नीचे जाता है तो हर जगह आपको प्रॉफिट होगा ही और आपका मैक्सिमम प्रॉफिट कितना है, फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का। लेकिन आपके ब्रेक इवन के बियॉन्ड भी अगर मार्केट जाता है तो भी अगले दो सौ पॉइंट तक आपका लॉस है वो सिर्फ एट हंड्रेड रुपीज़ का है। पहले ये लॉस था, ये अनडिफाइंड था, कितना भी लॉस आपको हो सकता था, लेकिन अब आपका लॉस है ये अगले 200 पॉइंट तक और सिर्फ 800 रुपीस का है, उसके बाद आपका लॉस है ये अनडिफाइंड है। तो अगर यहाँ पे आपका व्यू है कि मार्केट आपके ब्रेक इवन से और 100-200 पॉइंट ऊपर जा सकता है तो आप ये एडजस्टमेंट कर सकते हो, लेकिन उसके बियॉन्ड भी अगर मार्केट ऊपर जाता है तो फिर आपका लॉस है वो अगेन अनडिफाइंड है। तो यही चीज मैं आपको बताना चाहता हूं कि कौन सा एडजस्टमेंट कहां पे करना है ये आपको पता होना चाहिए। आपका व्यू क्या है मार्केट को लेके, उसके अकॉर्डिंग आपको एडजस्टमेंट को सेलेक्ट करना चाहिए कि यहाँ पे ये एडजस्टमेंट चलेगा। अब मान लीजिए आपका व्यू है कि मार्केट यहाँ से थोड़ा सा ऊपर जा सकता है, 100 पॉइंट ऊपर जा सकता है या 200 पॉइंट ऊपर जा सकता है। अगर आपका ये व्यू है तो आप क्या कर सकते हो, ये जो एडजस्टमेंट मैंने आपको बताया ये आप यहाँ पे कर सकते हो, क्योंकि मार्केट 100 पॉइंट ऊपर जाके और वहां से रिवर्स हो जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा, और आपने मार्केट से वो एडिशनल क्वेश्चन ले लिया है, वो स्पेस ले ली है 200 पॉइंट की, और मार्केट उसी रेंज से और वापस रिवर्स हो जाता है, तो ये एडजस्टमेंट है ये आपके लिए काम कर गया और आपकी पोजीशन को इसने सही तरीके से मैनेज किया है। लेकिन वहीं पे अगर आपका व्यू था कि मार्केट तेजी से ऊपर जा सकता है और वहां पर आप ये एडजस्टमेंट करते हो तो ये एक गलत एडजस्टमेंट होगा, ये आपको नहीं बचाएगा। क्यों? क्योंकि इसने आपके ब्रेक इवन को सिर्फ 200 पॉइंट ऊपर शिफ्ट किया है, आपका जो मैक्सिमम लॉस है उसको कम नहीं किया है। पहले भी आपका मैक्सिमम लॉस था वो अनडिफाइंड था और अब भी आपका मैक्सिमम लॉस है वो अनडिफाइंड है। तो अगर आपका व्यू है कि मार्केट तेजी से ऊपर जा सकता है और वहां पे आप ये एडजस्टमेंट करते हो तो फिर ये एडजस्टमेंट आपको नहीं बचाएगा, it is a wrong adjustment. वहां पे आपको क्या करना चाहिए, वहां पे आपको एक प्रोटेक्टिव कॉल को बाई करना चाहिए। जो इससे पहले वाला एडजस्टमेंट मैंने आपको बताया था वो एक सही एडजस्टमेंट होगा उस टाइम पे। तो इस वजह से आपके व्यू के अकॉर्डिंग आपका एडजस्टमेंट सही या गलत होता है। हर एक एडजस्टमेंट मार्केट में काम करता है, it's just that कि आप सही टाइम पे उसे डिप्लॉय कर रहे हो या नहीं। तो अगर आपका व्यू है कि मार्केट रिवर्स हो जाएगा अगले 100-150 पॉइंट में तो आप ये एडजस्टमेंट कीजिए, ये आपको बचाएगा। लेकिन अगर आपका व्यू है कि मार्केट तेजी से ऊपर जा सकता है तो फिर आपको ये एडजस्टमेंट ना करके और पिछला जो मैंने बताया था प्रोटेक्टिव कॉल वो आपको करना चाहिए। चलिए, तो ये हो गया हमारा चौथा एडजस्टमेंट। अब बात करते हैं पांचवें एडजस्टमेंट की। पांचवा और आखिरी एडजस्टमेंट ये है कि आप एक डायरेक्शनल बटरफ्लाई को यहाँ पे ऐड कर दीजिए। वो आप किस तरह से कर सकते हो ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये सब मैं हटा देता हूँ यहाँ से। तो अब आप देखिए 18300 का मैंने कॉल ऑप्शन सेल कर रखा है और ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। तो यहाँ पे अब मैं क्या करूंगा, मैं 18600 पे जाता हूं और यहाँ का एक कॉल ऑप्शन मैंने सेल कर दिया और एक पुट ऑप्शन मैंने सेल कर दिया, और ऊपर की तरफ मैंने 18700 का एक कॉल ऑप्शन बाय कर लिया और नीचे की तरफ मैंने 18300 का एक पुट ऑप्शन बाई कर लिया। तो ये मैंने एक डायरेक्शनल बटरफ्लाई यहाँ पे लगा दी है और अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। अब आप सोच रहे होंगे इससे मुझे क्या बेनिफिट मिला है, तो इससे बेनिफिट आपको ये मिला है कि आपने एक बटरफ्लाई को ऐड कर दिया है और वो भी जीरो कॉस्ट बटरफ्लाई आपने ऐड कर दी है। क्यों? क्योंकि आपने इसका टिल्ट है वो बुलिश रखा है कि अगर मार्केट ऊपर जाता है तो इस बटरफ्लाई में आपको प्रॉफिट होगा, और जो आपने कॉल ऑप्शन सेल कर रखा था उसमें आपको लॉस होगा अगर मार्केट ऊपर जाता है तो। तो उसमें जो लॉस होगा उसके लिए छोटे से हद तक, और ये जो बटरफ्लाई है ये आपका कंपनसेट करेगी। और अगर मार्केट नीचे आता है तो बटरफ्लाई में आपको लॉस होगा, लेकिन जो ओरिजिनल ट्रेड है उसमें आपको प्रॉफिट होगा। तो अगर मार्केट रिवर्स होता है तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि मेरी बटरफ्लाई में मुझे लॉस आना शुरू हो जाएगा। नहीं, वहाँ पे आपको लॉस से डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पे जितना लॉस होगा उससे ज़्यादा प्रॉफिट आपके ओरिजिनल ट्रेड में होगा। तो अगर मार्केट नीचे आता है तो आपको प्रॉफिट होगा, आपका मैक्सिमम प्रॉफिट है ये नाइन्टी टू हंड्रेड रुपीज़ का है। और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पे भी आपका लॉस है वो तो अनडिफाइंड ही है, लेकिन मार्केट से आपने एक स्पेस ले ली है। अब आपका ब्रेक इवन है ये एटीन सेवन हंड्रेड का है, तो आपने मार्केट से सौ डेढ़ सौ पॉइंट की और स्पेस ले ली है कि मार्केट अगर ऊपर जाता है तो आपको लॉस नहीं होगा, आपने मार्केट से थोड़ी सी स्पेस और ले ली है। और यहाँ पे मेरी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो सबसे अच्छी है, 72% यहाँ पे मेरी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है। तो चलिए ये है वो पांच ADJUSTMENT जो मैंने आपको बताए। और जैसा कि मैंने आपको बताया कोई भी ADJUSTMENT अच्छा या बुरा नहीं होता है, आपको ये पता होना चाहिए कि किस टाइम पे मुझे कौन सा ADJUSTMENT करना है, और ये डिसाइड करेगा आपका मार्केट का व्यू कि मार्केट के व्यू के अकॉर्डिंग यहाँ पे कौन सा ADJUSTMENT होना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपका व्यू है कि मार्केट बड़ी तेज़ी से ऊपर जाएगा, तो आप वहाँ पे वो ADJUSTMENT नहीं कर सकते जो आपके ब्रेक इवन को सिर्फ 200-300 पॉइंट ऊपर बढ़ा रहे हैं। अगर आपका व्यू है कि मार्केट तेजी से ऊपर जा सकता है तो आप ब्रेक इवन एक्सटेंशन वाले ADJUSTMENT मत कीजिए। क्यों? क्योंकि वो आपकी ब्रेक इवन को ऊपर तो शिफ्ट कर रहे हैं, लेकिन मार्केट अगर उसके बियॉन्ड भी ऊपर जा रहा है तो आपका जो मैक्सिमम लॉस है वो स्टिल अभी भी उतना ही है, पहले भी अनडिफाइंड था अब भी अनडिफाइंड है। तो जो ब्रेक इवन एक्सटेंशन वाले ADJUSTMENT है वो आपके उस टाइम पे काम नहीं आएंगे अगर आपका व्यू ये है कि मार्केट तेजी से ऊपर जा सकता है। लेकिन वहीं पे अगर आपका व्यू ये है कि मार्केट ऊपर तो जा सकता है लेकिन यहाँ से मार्केट रिवर्स होगा, मार्केट एग्जॉस्ट हो चुका है लेकिन स्टिल यहाँ से 100-200 पॉइंट ऊपर जा सकता है, वहाँ से रिवर्स हो सकता है, तो वहाँ पे आप वो ADJUSTMENT कीजिए जो आपको एक स्पेस दे, जो एक क्वेश्चन प्रोवाइड करवाएं 200-300 पॉइंट का। तो वहाँ पे वो ADJUSTMENT आपको करने चाहिए जो आपको एक एडिशनल स्पेस प्रोवाइड करवाएं, आपके ब्रेक इवन को एक्सटेंड करें। तो इस तरह से आपको सेलेक्ट करने चाहिए कि कौन सा ADJUSTMENT मुझे कहाँ पे करना है और किस बेसिस पे आपको करना है, आपका मार्केट को लेके व्यू क्या है उसके बेसिस पे आपको ये सिलेक्शन करना चाहिए। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। वीडियो थोड़ा ज्यादा लंबा खींच दिया मैंने, लेकिन पांचों ADJUSTMENT मैं एक साथ आपको दिखाना चाहता था। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.